नमस्कार, आप सभी का AgainstCorruption 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे यदि किसी भी लोक सेवक, किसी भी सरकारी पदाधिकारी द्वारा पद के दुरुपयोग किए जाने या किसी भी तरह का भ्रष्टाचार के कारण कोई गलत रिपोर्ट हुआ हो या कोई गलत आदेश पारित हुआ हो या किसी भी तरह के भ्रष्टाचार में संलिप्तता का प्रमाण हो तो उसकी शिकायत हम लोग अपने अपने राज्य के लोकायुक्त के समक्ष किस प्रकार दायर करेंगे, उसके समक्ष लोकायुक्त के समक्ष परिवाद दायर करने की क्या प्रक्रिया है, इसके बारे में अच्छी तरह से जानेंगे। मैंने कुल बारह पॉइंट इस संबंध में बनाए हैं जिन्हें सभी को ध्यान रखने की आवश्यकता है। जो इस चैनल से नए जुड़े हुए हैं, जो इस चैनल पर पहली बार आए हैं, वो अवश्य लाल कलर का बटन सब्सक्राइब का है उसे दबाकर अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे भ्रष्टाचार से संबंधित किसी भी तरह की जानकारी आप लोगों को आसानी से मिल सके तथा आप लोगों को सर्वप्रथम नोटिफिकेशन भी मिल सके। इस वीडियो को इतना शेयर करें कि हर भारतीय, हर नागरिक को जो भ्रष्टाचार से पीड़ित हों या ना हो, उन्हें इसकी जानकारी आसानी से हो सके। भ्रष्टाचार के खिलाफ लोकायुक्त एक ऐसा संस्था है जिसमें सम्यक रूप से उसकी शिकायत की जा सकती है तथा वहाँ नियमानुसार कार्रवाई भी की जा सकती है तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। तो चलिए हम लोग किस प्रकार अपने अपने राज्य के लोकायुक्त के समक्ष परिवाद दायर करेंगे भ्रष्टाचार के खिलाफ। यदि किसी पदाधिकारी द्वारा, चाहे वो थाना अध्यक्ष हो, सीओ हो, बीडीओ हो, जिला पदाधिकारी हो, पुलिस अधीक्षक हो, एसपी, डीआईजी या किसी भी विभाग के सचिव हों, किसी भी तरह के लोक सेवक द्वारा यदि भ्रष्टाचार में संलिप्तता का अगर आपके पास प्रमाण हो, चाहे वह आरटीआई के माध्यम से हो या किसी ऑफिशियल कागजात के माध्यम से हो या किसी आदेश की यदि प्रमाणित छायाप्रति आप लोगों को उपलब्ध हो तो उसे लगाकर आप लोकायुक्त के समक्ष अवश्य शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। तो चलिए हम लोग जानेंगे कि इसकी क्या प्रक्रिया है। अवश्य आप लोग एक बार भ्रष्टाचार के खिलाफ लोकायुक्त के समक्ष शिकायत करें, जिससे भारत में हो रहे भ्रष्टाचार में कमी आएगी।
तो सत्यमेव जयते। लोकायुक्त के समक्ष परिवाद दायर की प्रक्रिया। पहला, अनुसूची को नियम चार के तहत परिवाद पत्र दायर करना होता है, जिसका शीर्षक होगा अपने अपने राज्य का यहाँ नाम लिखेंगे। मैं बिहार राज्य से संबंधित हूँ तो बिहार लोकायुक्त के समक्ष, जो उत्तर प्रदेश से हैं, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, दिल्ली जो भी हो, महाराष्ट्र लोकायुक्त के समक्ष उनका शीर्षक होगा। दूसरा, परिवादकर्ता या शिकायतकर्ता का नाम, वो पूरा पता पिन कोड सहित देना होगा। तीसरा, जिस लोक सेवक या सरकारी पदाधिकारी के विरुद्ध परिवाद दायर किया जा रहा हो उस लोक सेवक या लोक सेवकों के नाम एवं पूर्ण पता पिन कोड सहित देना होगा। एक साथ आप एक कार्यालय में यदि एक से अधिक लोक सेवक के विरुद्ध आपने शिकायत करना चाह रहा हो तो एक ही परिवाद में कई लोक सेवक के विरुद्ध पार्टी बनाकर आप शिकायत दर्ज करवा सकते हैं, तो उनका पूर्ण पता पिन कोड सहित अवश्य देंगे। चौथा, परिवाद सम्यक रूप से हस्ताक्षरित होना चाहिए। जो भी परिवाद हम लोग दायर करेंगे उसमें हस्ताक्षर या अंगूठा का निशान अवश्य होना चाहिए। पांचवा, यदि परिवादी या शिकायतकर्ता निरक्षर हो तो उसके बाएं हाथ के अंगूठे का निशान किसी साक्षर व्यक्ति द्वारा भी प्रमाणित होना चाहिए। अभिप्रमाणित करने वाले व्यक्ति का नाम एवं पता स्पष्ट हो। छठा, परिवाद पत्र के साथ न्यायिक दंडाधिकारी या कार्यपालक दंडाधिकारी या लोकायुक्त कार्यालय के प्राधिकृत पदाधिकारी के समक्ष लिया गया होना चाहिए, जो प्रथम पुरुष में लिखा होना चाहिए। जो भी परिवाद लोकायुक्त के समक्ष दायर करना चाहते हैं उन्हें न्यायिक दंडाधिकारी या कार्यपालक दंडाधिकारी के समक्ष एक शपथ पत्र देना होगा। उसे प्रपत्र के साथ लगाकर, अनुसूची को के साथ लगाकर आपको देना पड़ेगा। यदि आप शपथ पत्र नहीं बनवा के जाते हैं तो लोकायुक्त कार्यालय में भी एक शपथ पत्र के लिए नियुक्त किए गए हैं पदाधिकारी, उनके समक्ष आपको शपथ पत्र लेना होगा। लेकिन उसके लिए आपको एक व्यक्ति साक्ष्य के रूप में, पहचानकर्ता के रूप में ले जाना आवश्यक होगा। तो इस प्रकार उसमें आप शपथ पत्र संलग्न कर ही परिवाद दायर कर सकते हैं। सातवां है, प्रत्येक परिच्छेद में यथासंभव सुस्पष्ट विषय या उसका अंश दिया रहेगा।
आठवां है, प्रत्येक परिवाद एवं शपथ पत्र फुल स्केप आकार के कागज पर प्रत्येक पृष्ठ के हाशिए के रूप में एक चौथाई भाग छोड़कर साफ साफ टंकित या लिखित होना चाहिए। नौवां, लोकायुक्त के समक्ष परिवादी या शिकायतकर्ता की अर्जी दाखिल करने के लिए न्यायिक स्टाम्प के रूप में एक सौ रुपये की फ़ी देनी होती है। यह हमारे बिहार लोकायुक्त के समक्ष एक सौ रुपया आपको न्यायिक स्टाम्प फ़ी के रूप में देनी होगी। अन्य राज्य में हो सकता हो यह अलग अलग हो, तो आप लोग अपने अपने राज्य के लोकायुक्त कार्यालय से संपर्क कर जानकारी लेके आप फिर अवश्य देंगे। दसवां है, यदि परिवादी किसी दस्तावेज या दस्तावेजों पर निर्भर रहना चाहता हो तो उसे अपने परिवाद के साथ हस्ताक्षर करके या अभिप्रमाणित करके या सच्ची प्रतिलिपि प्रस्तुत करना होगा। नौवां है लोका सॉरी ग्यारहवां है, लोकायुक्त अधिनियम के अधीन प्रत्येक परिवाद यथासंभव अनुसूची को प्रति संलग्न में विहित प्रपत्र में पाँच प्रति में देनी होगी। हमारे बिहार लोकायुक्त में कोई भी परिवाद दायर किया जाता है तो वह पाँच प्रति में कार्यालय में जमा होगा। इसलिए आप लोग कम से कम छः प्रति बनाएं, जो पाँच प्रति आपको लोकायुक्त कार्यालय में जमा करना पड़ेगा तथा जानकारी के लिए आप अपने पास एक प्रति अवश्य रखेंगे। चाहे आप अपने अधिवक्ता के माध्यम से कराना चाहते हों तो आप सात प्रति बना लेंगे, पाँच प्रति लोकायुक्त कार्यालय के लिए, एक प्रति खुद के लिए और एक प्रति अपने अधिवक्ता के पास रहने के लिए। इस प्रकार आप प्रत्येक प्रति को सुस्पष्ट टंकित करके अवश्य करवा लेंगे। बारहवां है, परिवाद पत्र के साथ अनुसूची को नियम सात के अनुसार दाखिल किए गए सभी दस्तावेज के साथ विहित प्रपत्र में एक सूची संलग्न करनी होती है। जय हिंद।